आपके मनुरण चन पर अब नहीं लगेगा कोई भी सापलस के बहतरीन शोज देखने के लिए लाइक, शेर और सब्सक्राइब करिए सापलस के यूट्यूब पेज को भाखी वाखी मैं साथी, मैं बाद में आता हूँ कोई बात ने विराट विराट अब का क्योग तुम रोक सकते हो क्या हुआ कुछ काम था थैंक यो बोलना चाथा था तुम घर वापस आ गई ना, इसलिए सही को थैंक्यू बोला तुमने मेरे घर आने के लिए मैं सही को थैंक्स क्यों बोलू मैंसे भी सही नहीं चाहती कि तुम्हारे घर लोटने का श्रे उसे मिले असा लगता है विराट जैसे तुम अपने प्यारी बीवी से बहुत दादा इंप्रेस्ट हो इंप्रेस्ट हो या नहीं ये तुमें नहीं जानता पर खुश जरूर हो क्योंकि सही ने वो कर दिखाया जो उसने बोला था वागी मुझे तो ये भी नहीं बता कि तुम सही के कहने पर यहां आई हो या अपनी मर्जी से आई हो पर मैं खोश हूँ कि तुम वापस आगई हो पाखी उमीद करता हूँ कि आप ऐसा कुछ नहीं होगा जिससे तुम्हें अपने आई बाबा के घर वापस जाना पड़े कोई परिशानी कोई तुम्हें परिशान करे तुम मुझे पता ना ओके? गुद नाइट जो बात मुझे सबसे जदा परिशान करती है वेराट वो पस मैं तुम्हें ही तो नही बता सकती मुझे सबसे जदा परिशानी होती है तुम्हें और सई को एक साथ देख कर मुझे सबसे जदा परिशानी होती है अलो? पाखी ऐसे बेटा? मैं ठीक हूँ लेकिन आप इस टाइम आप सोहनी अभी तक? अरे नहीं बेटा दीन्दी नहीं आ रही अच्छा सुन मेरे जाने के बाद किसीने तुम्हारे साथ कोई बत्तमीजी तो नहीं की? नहीं बाबा ऐसा कुछ नहीं हुआ और मुझे किसीने कुछ नहीं बोला आप ले इतनी रात को यही पुछने के लिए फोन किया था? पाखी बेटा, जबसे मैंने तुम्हारे ससुरार वालों की तुटु मेह में सुनी है न तबसे मुझे तुम्हारी और ज्यादा चिंता होने लगी है बेटा यह सब तो यहां आम सी बात है बाबा और इस घर में यह सब चलता रहता है आपने आई को तुर कुछ नहीं बताया न? अरे नहीं नहीं बेटा, हिम्मत ही नहीं हुई मेरी और बेटा वैसे भी मैं उसे यह सब बता था तो वो तेरे लिए और ज्यादा परेशान हो जाती बहुत सही किया आपने बाबा जो आई को कुछ नहीं बताया नहीं तो वो छोटी-छोटी बातों को लेकर बहुत टेंशन ले लेती हैं और सिर्फ आई ही नहीं, आप भी आजकर बहुत टेंशन लेने लगें अरे बाब जो हूँ, टेंशन तो होती है ना बेटा मैंने कहाना बाबा, सब कुछ ठीक है आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजे खुछ रहना बेटा बगवान करे तेरी जिंदगी में चैना और सुकुन फिर से लवटा है अच्छा चल, रखता हूँ गुट नाइट बाबा गुट नाइट बेटा नहीं लोट सकता बाबा क्योंकि मेरी हथेली में से चैन और सुखुन की लकीरे मिट चुकी स्टाप्लस के ऐसे ही और बहतरीन लमहे देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारी यूट्यूब चैनल को हुआ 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 हुआ